Dosto Aaj Ki इस Video में हम आपको बताने वाले हैं कि आप नया वाला voter id card, जो कि पीवीसी voter id card बिल्कुल आधार कार्ड के जैसा लगता है, इसको अपने मोबाइल या लैपटॉप से कैसे download कर सकते हैं और कहीं भी इसका यूज कर सकते हैं। तो आज की इस Video में हम आपको एकदम सिंपल प्रोसेस से सारा कुछ बताने वाले हैं। उम्मीद करते हैं इस Video को अगर आप अच्छे से एक बार देख लीजिएगा तो आपको दूसरा Video देखने का जरूरत नहीं पड़ेगा और आप आराम से अपना voter id card download कर सकते हैं। दोस्तों voter id card download करने के लिए आपके voter id card में मोबाइल नंबर लिंक होना जरूरी है। तो इस Video को आप पूरे अच्छे से देख लीजिए, आपको इससे ये भी पता चल जाएगा कि आपके voter id card में कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है और है, अगर नहीं है तो वो भी पता चल जाएगा। तो ये सारा कुछ आप जान सकते हैं और अगर है तो आराम से आप download भी करके रख सकते हैं, इसका यूज कहीं भी कर सकते हैं और इसको प्रिंट करके भी आप रख सकते हैं। तो चलिए क्या है प्रोसेस जल्दी से हम आपको बताते हैं। दोस्तों इसके लिए आपको प्ले स्टोर में आना है और प्ले स्टोर में एक एप्लीकेशन download कर लेना होगा जिसका नाम है वोटर हेल्पलाइन। जिस इसको जैसे इंस्टॉल कर लीजिएगा और ओपन कीजिएगा तो ये वाला पेज आएगा। थोड़ा सा आपको वेट कर लेना है। तो वेट करने के बाद इस, इस तरह से पेज आएगा और सबसे पहले आपको इसमें अपना अकाउंट बनाना है। तो अकाउंट बनाने के लिए आपको न्यू यूजर के ऊपर में आना है और यहाँ से अपना मोबाइल नंबर डाल के सेंड ओटीपी के ऊपर में क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके पास इस तरह से पेज आ जाएगा। यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर, सॉरी अपना फर्स्ट नेम डाल के लास्ट नेम डाल के एक पासवर्ड बना लीजिएगा और एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे फिर डाल के सबमिट के ऊपर में क्लिक कर लेना है। जैसे इसको कर लीजिएगा तो यहाँ से अपना वही मोबाइल नंबर को डाल के यहाँ पे अपना पासवर्ड डाल के आपको सेंड ओटीपी के ऊपर में क्लिक करना है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे ओटीपी डाल दिए हैं और लॉगिन के ऊपर में जैसे क्लिक करेंगे तो ये वाला पेज खुल गया है। यहाँ पे आपको download ई लिखा हुआ है, इसके ऊपर में क्लिक करना है और यहाँ से पहला वाला के ऊपर में क्लिक कर लेना है और यहाँ से अपना voter id card को डाल देना है और यहाँ से अपना स्टेट को चुन लेना है और फेस डिटेल के ऊपर में क्लिक करना है। देख लीजिए दोस्तों यहाँ पे अपना voter id card डाल दिए हैं, स्टेट को चुन लिए हैं और फेस डिटेल के ऊपर में जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ मेरे voter id card में जो भी नाम सारा कुछ है वो सारा कुछ यहाँ पे आ गया है। और यहाँ पे देखिए कौन सा मोबाइल नंबर मेरा लिंक है लास्ट में वो भी दिख रहा है। और जैसे हम प्रोसीड के ऊपर में क्लिक करेंगे तो देखिए ये वाला मोबाइल नंबर के ये, ये जो मोबाइल नंबर दिख रहा है आपको, इस पे एक ओटीपी गया है, उस ओटीपी को हम यहाँ पे फिलअप करेंगे और वेरीफाई download के ऊपर में जैसे क्लिक करेंगे तो मेरा voter id card download आपको दिखेगा। तो चलिए करके दिखाते हैं हम आपको जल्दी से। देख लीजिए दोस्तों ओटीपी को डाल दिए हैं और जैसे हम वेरीफाई download के ऊपर में क्लिक करेंगे तो अब जो है मेरा voter id card यहाँ पे download दिखेगा। तो यहाँ देख सकते हैं कि मेरा voter id card download हो चुका है और देखिए बिल्कुल आधार कार्ड के जैसा दिख रहा है, एकदम न्यू वाला voter id card. दोस्तों उम्मीद करते हैं कि इस Video को देखने के बाद आप अच्छे से समझ गए होंगे कि नया वाला voter id card को download करने का क्या सिस्टम है, कैसे कर सकते हैं। अगर फिर भी आपको कोई दिक्कत है तो होता है तो आप कमेंट करके पूछ भी सकते हैं। मिलते हैं एक अच्छे Video के साथ नेक्स्ट डे में, तब तक अपना और अपने पूरे परिवार का पूरे तन मन धन से खुशी खुशी ख्याल रखिएगा। Tata bye bye.